ग्रेश डिसीज का सबसे पहला point क्या है कि ग्रेश डिसीज जो है autoimmune disorder है autoimmune disorder अब normally क्या होता है कि जो हमारा यह है pituitary gland का anterior part और यह है हमारा thyroid gland thyroid gland के उपर यहां पे लगे हुए है हैं रिसेप्टर्स कौन से रिसेप्टर्स टी एस एच रिसेप्टर्स टी एसेप्टर्स लगे हुए हैं जो हमारा एंटीरियर पे ट्यूट्री है it releases hormone known as TSH thyroid stimulating hormone thyroid stimulating hormone का जो main काम है वो TSH receptor से bind करके जो हमारा thyroid gland है thyroid gland यह हमारा है thyroid gland TSH receptor से bind करके इनको stimulate करके वो thyroid gland की enlargement करवा दोता है thyroid gland की enlargement करवाएगा यह उसका normal काम है इसको stimulate करेगा और further वो release करवाएगा यहां से T3 and T4 hormones tetroidal threonine and triadal threonine तो यह hormones वो release करवाएगा पर हमारा जो grave disease है यह autoimmune disorder है इसमें क्या होता है बजाए TSH के हमारी body खुद proteins या फिर antibodies antibodies produce करती है और यह antibodies TSH receptors के साथ bind कर जाती है जब यह TSH receptors के साथ bind करेंगी तो यह antibodies similar to TSH जो hormone anterior pituitary release करता था same इसकी mimicry करेंगी और इस gland की इस gland से T3 and T4 release करवा देंगी तो इसमें क्या होगा T3 और T4 का level बढ़ जाएगा T3 और T4 का level बढ़ा हुआ मिलेगा और सारे जो effects आएंगे वो इसके बढ़े हुए level के कारण जो भी हमें clinically patient present करेगा वो T3 और T4 का बढ़ा हुए level के कारण बढ़ेगा आपने कभी भी देखा होगा जो grave diseases का दूसरा नाम क्या है exathalmic goiter exathalmic goiter इसका दूसरा नाम है इसकी कभी भी आप picture देखो तो उसमें क्या दिखा रखा होता है कि एक female होती है female की जो eyes होती है वो bulging होती है हमेशा इसमें आप कभी भी कोई textbook पढ़ लेने को standard textbook होगी उसमें female की pictorial representation होती है तो ये कहने का मतलब है कि this is more common in women grave diseases common in women और इसमें protrusion of eyeball होता है वो eyeball क्यों हमें बाहर की तरफ आती हुए नज़र आ रही है क्योंकि जो eyeball के पीछे retrobalbar area जो eyeball के पीछे tissue होता है swelling हो जाती है उस tissue की जिसके कारण हमें eyeballs bulging नज़र आती है कि वो बाहर की तरफ bulge कर रही है और इसमें एक और बात है कि क्योंकि हमें पता है जो thyroid hormone है इसका normal functioning में क्या काम करवाता है thyroid hormone है caloriegenic hormone है caloriegenic का मतलब है कि ये energy production में काम आता है normally क्या होगा कि हमारा जो nitrogen metabolism है उसको ये बढ़ा दिता है उसमें क्या होगा कि हमारे जो carbohydrates हैं का breakdown जो release करवाते हैं ये काम करवाते हैं उसका breakdown को तो वही caloriegenic यांके फिर heat production का काम होता है caloriegenic effect इसका कैसे आता है calorie O2 consumption tissues में बढ़ा देता है O2 का consumption कैसे जो hemoglobin O2 के साथ bind करेगा तो ये इसका dissociation promote कर देता है dissociation promote करेगा तो O2 हमारे पास ज़्यादा आएगी यूज करने के लिए tissues को ज़्यादा availability होगी तो ये energy produce होगी इससे और ये sodium, potassium, ATPase की working को भी बढ़ा देता है कि ये इसके caloriegenic effect आ जाते हैं अब इसमें क्या होगा इसका level बढ़ा हुआ है तो हमारा heat production ज़्यादा होगा हमारे fatty acids burn होगे proteins burn होगे तो उसके कारण क्या होगा हमारा body weight low body weight low body weight feature के साथ भी patient present करेगा क्योंकि उसके जो normal metabolism है low body weight हो रहा है अब उसको उसके body का weight कम हो रहा है क्योंकि उसके proteins और जो fat deposits थे वो burn हो रहे हैं तो वो hyperphagic हो जाएगा उसको भूख ज़्यादा लगेगी hyperphagia भूख का ज़्यादा लगना उसको खाने में खाना ज़्यादा खाएगा वो क्योंकि उसके वो burn हो रहे हैं जो deposits हैं protein reserves fats के वो burn ज़्यादा हो रहे हैं तो उसके कारण hyperphagia के साथ भी हमें present होगा और तीसरा BMR basal metabolic rate उसकी activities बढ़ जाएंगी क्योंकि यह हमारा daily routine यह एक ऐसा हॉर्मोन जो pulsatile नहीं है यह regularly एक level में जिन्दगी चलाने के लिए thyroid hormone is necessary for that BMR उसका plus 10 से लेकर plus 100 तक भी बढ़ सकता है तो यह था हमारा grave disease thank you for watching my video